नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक पर Padtal Duniya Bhar Ki. किस तरह से अंतर्राष्ट्रीय कूटनीति में कुछ चीजें जो लगभग तय सी दिखाई देती हैं, उनमें किस तरह के पेच पैदा होते हैं, किस तरह की दुविधा पैदा होती है, इसकी ताजा मिसाल है लातिन अमेरिका का बहुत ही अहम देश Brazil. Brazil में हम सबने देखा, पूरी दुनिया ने देखा, रंगारंग कार्यक्रम देखा, Lula की ताजपोशी देखी, Bolsonaro को हराकर महज डेढ़ फीसदी वोटों के अंतर से ही सही, लेकिन वह सत्ता में आए और उसके बाद जिस तरह का नजारा दिखाई दिया, देश ने, दुनिया ने देखा, उससे एक बात साफ होती है कि भारतीय राजनीति की तरह ही अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में बहुत पेचोखम है। यहाँ जीत का मतलब जीत नहीं होता और तब तक नहीं माना जा सकता जब तक ट्रंप या Bolsonaro जैसी ताकतें, उनके जो समर्थक हैं, वे हार ना मान लें या सत्ता पर काबिज होने के अपने सपने को लागू करने के लिए तमाम गैर कानूनी हथकंडे ना अपनाएँ। Brazil से जो चिंता की तस्वीरें सामने आई हैं, उससे एक बात साफ हुई है कि Brazil में Lula को अपनी सत्ता को स्थापित करना बहुत आसान नहीं होगा और अमेरिका की जो तिरछी निगाह वहाँ मौजूद है, उसकी धमक, उसकी परेशानी लंबे समय तक Lula महसूस करेंगे। इस पर हमने बातचीत की प्रबीर पुरकायस्थ से। आइए देखते हैं कि Lula, Bolsonaro और पीछे की जो ताकतें हैं, वे क्यों यह गुल खिलाना चाहती हैं। प्रबीर, जो नजारे हमें Brazil से दिखाई दे रहे हैं, हमने अभी पिछले एपिसोड में ही Padtal Duniya Bhar Ki में चर्चा किया, Lula की जीत पर चर्चा की थी हमने आपके साथ, और उस समय भी इस तरह की आशंका तो नहीं, लेकिन ये लग रहा था कि Bolsonaro के समर्थन में जो ताकतें हैं वो इतनी कमजोर नहीं है, लेकिन ये नजारा होगा कि Bolsonaro के जो समर्थक हैं वह सीधे सीधे आएँगे, कब्जा लेने की कोशिश होगी। आखिर हो क्या रहा है Brazil में Lula की जीत के बाद?
ये तो साफ है कि Lula की जीत के बाद एक सेक्शन इसको मान नहीं रहा है, पर यह भी दिखने जो देखने को मिल रहा है कि उनका ताकत इतना नहीं है। ब्राज़ीलिया जो उनकी राजधानी है वो एक छोटा शहर है, बड़ा शहर नहीं है। वो एक्चुअली बनाया गया था कुछ तीस चालीस साल पहले। उसका पूरी नक्शा जो है उस तरह से बनाई गई थी कि वो नया कैपिटल स्थापित होगा Brazil का, ब्राज़ीलिया। तो ये इस तरह का पुरानी इतिहास की नहीं है। तो दूसरे बड़े शहरों की जो Brazil में है उन उस तरह के इतिहास न होने से उतने लोग भी नहीं है। तो छोटा शहर है पर वो केंद्र बिंदु है सेंट्रल गवर्नमेंट की, वहाँ की जो केंद्र सरकार है उसकी मुख्य राजधानी कहे कि वो जितने और भी चीज़ें हैं, प्रेसिडेंट हो, सुप्रीम कोर्ट हो, वहीं है, असेंबली, पार्लियामेंट जिसको हम कहते हैं, सब वहाँ पर
हाँ मतलब सत्ता सत्ता के जो संस्थान है उनकी नगरी है वो।
उनकी नगरी है। पर आम लोग वहाँ बहुत ज़्यादा नहीं है, छोटा शहर है शहर के नज़रिए से। तो इसीलिए उनके जो लेफ्टिनेंट गवर्नर कहते हैं हमारे जैसे वहाँ, उनके भी एक जो ब्राज़ीलिया के अध्यक्ष है एडमिनिस्ट्रेटिव तौर पे, उसके इशारे या उसकी कनाइवेंस से, उसकी सह, सहमति से कहिए, उसके शिरकत से कहिए, ये घटनाएँ हुई है ताकि उस वक्त उनको खुली छूट दी गई है कि आप इस पर कब्जा कर लें। पर वो बहुत तुरंत ही उसका जो प्रतिक्रिया हुआ उससे वो वहाँ से हटा दिए गए और पूरी तरह से फिर उसकी जो लेफ्टिनेंट गवर्नर जो हम कह रहे हैं, जो भी उस पद पे थे, उनको हटा दिया गया है और एडमिनिस्ट्रेटिव कब्जा सेंट्रल गवर्नमेंट की जो जीती हुई सरकार है उनके हाथ में है। तो एक, एक
प्रबीर, मैं एक चीज़ आपसे जानना चाहूँगी कि ये जो पूरा का पूरा एपिसोड हुआ, जो सब लोगों ने देखा कि लोग जा रहे हैं, कब्जा कर रहे हैं, आपको क्या लगता है मकसद क्या था? ये छोटा सा है लेकिन सत्ता का केंद्र है, तो आपको, क्योंकि अब तो ये घटना हो चुकी है, कई चीज़ें विश्लेषण भी आ रहे हैं, तो हम चाहेंगे कि हमारे दर्शक ये भी जाने कि दरअसल इस पूरी एक्सरसाइज का मकसद क्या था, क्योंकि सरकार चुनी गई, Lula का जो पूरा का पूरा ताजपोशी वाला समारोह हुआ, उसे राष्ट्र के स्तर पे, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे बड़े पैमाने पे लोगों ने सराहा, शिरकत हुई, फिर यह क्यों किया गया?
साफ है कि जो ट्रंप की जो हुआ था उस वक्त वा, वाशिंगटन में कि एक सेक्शन समझता है कि हम उठ खड़े होकर अस्वीकार करेंगे इस जीत को तो शायद बहुत सारे ताकतें हमारे साथ आ जाएगी। वो नहीं हुआ। कहा कि मिल सोचा होगा कि मिलिट्री से एक ताकत अलग टूट के हमारे पास आ जाएगा, वो नहीं हुआ। Bolsonaro खुद नहीं गए, ट्रंप तो वहां पर जाने के लिए तैयार थे, वो
तैयार थे और वो कम से कम वहां पर मौजूद थे, यहाँ तो Bolsonaro देश से बाहर हैं।
शिरकत शिरकत किया उन्होंने एक हिसाब से, यहाँ पर वो नहीं हुआ। Bolsonaro तो देश छोड़ के चले गए, वो तो इस वक्त अमेरिका में है। तो ये सब देखते हुए उनकी अगर समझ थी कि हम ललकारेंगे तो पूरा देश हमारे पास आ जाएगा, ये एकदम सपना कह सकते हैं रहा और वो बहुत जल्द ही ख़त्म कर दिया गया। तोड़ फोड़ कुछ किया, कुछ गुंडागर्दी किया, इससे ज़्यादा कुछ हुआ नहीं। राजनीतिक तौर पे ये संकेत देता है कि अभी भी एक सेक्शन है जो Lula को मानता नहीं है। वो एक सेक्शन है, कितना तगड़ा है, बहुत तगड़ा नहीं है पर एकदम कमज़ोर भी नहीं है, नहीं तो ये ये दुस्साहस वो नहीं करते करने की।
सवाल ये है कि जो लार्जर इशू है वो है कि लेफ्ट और राइट के बीच में वहाँ पर टकराव जो है वो बरकरार रहेगा और वो Bolsonaro जैसे ताकत वहाँ पर कम नहीं है, कम करके आंकना नहीं चाहिए, जिसमें मैं कहूँगा एंटी लेफ्ट ताकत जो वहाँ पर है, क्योंकि उसको सिर्फ डेढ़ परसेंट कम वोट मिला है Lula से। तो ये देखते हुए कैसे इन शक्तियों के साथ मुकाबला करेंगे Lula, ये एक चैलेंज उनके सामने रहेगा जिसके जिक्र हम पिछले बार भी किए थे।
जी, और इसी क्रम में मैं एक चीज और आपसे जानना चाहती हूँ कि ये जो एक टकराव है जिसकी आशंका उसी समय शुरू हो गई थी जब परिणाम सामने आया था, उस समय जिस तरह से एक डिनायल के मोड में Bolsonaro और उनके समर्थक गए थे, आपको क्या लगता है कि आने वाले दिन Brazil के लिए, क्योंकि Brazil एक बहुत दूसरे ढंग के इतिहास बोध से निकला है, जो अभी उसका Bolsonaro की जो पूरी सरकार रही है, जिस तरह का Lula ने एक आश्वासन दिया है Brazil को उस मंदी से उबारने का, रोजगार देने का, स्वास्थ्य और विज्ञान के बारे में बात की है, क्या आपको लगता है कि ये जो सवाल और एजेंडे Lula ने तय किए हैं, इससे भी क्या जो ताकतें हैं, पॉलिटिकल और इकोनॉमिक ताकतें हैं Brazil में, उनमें काफी परेशानी होगी?
आप जो ऐसे सवाल कर रहे हैं कि जिसको भविष्यवाणी करना <laughs> इसके बारे में बहुत मुश्किल है, <laughs> तो, तो आपको इसलिए दूसरे किस्म के लोगों को बुलाना <laughs> पड़ेगा जो और कुछ देख के सब बताएंगे आपको। राजनीतिक तौर पे देखिए दो पहलू है। एक तो Brazil के अंदरूनी पहलू जिसपे उनके बहुत सारे ऐसी शक्तियां हैं जो कि अमेज़न का शोषण बरकरार रखना चाहते हैं। अमेज़न की जो दौलत है, चाहे खनिज दौलत हो चाहे जंगलों को दौलत हो, उसको लूटना चाहते हैं। तो ये एक कैपिटलिस्ट सिर्फ नहीं, पर ऐसे कैपिटलिस्ट फोर्स जो बहुत बड़े पैमाने पे सब कुछ दुनिया के ख़त्म करने के लिए भी तैयार है जब तक उनका मुनाफा निकले। तो डिस्ट्रक्टिव फोर्स जिसे कहे, जिसके वजह से दुनिया की बहुत सारे लोग और Brazil के वैज्ञानिक समाज जो है, साइंटिफिक कम्युनिटी है, उसने भी Lula का समर्थन किया था इसी बात पे। तो एक अंदरूनी ताकत वहाँ पर है जो अति पूंजी पूंजीवाद चाहता है और उसको भविष्य के बारे में कोई ख्याल नहीं है। और ऐसे ताकतों के साथ साथ ये भी एक ऐसे ताकतें हैं उनके साथ जो कि मिलिट्री डिक्टेटरशिप जो सिक्सटीज़ सेवेंटीज़ वगैरह में वक्त पे थी उसका समर्थन करता है। Bolsonaro उनका बहुत ही बड़ा समर्थक पब्लिकली है। तो ऐसे ताकत भी इस पे शिरकत करते। तीसरी ताकत ये है जिसको हम फ्यूडल फोर्सेस यहाँ कहते हैं, वहाँ फ्यूडल नहीं लातिफुंडिया कहते हैं, जिनके पास बड़े पैमाने पर ज़मीन है और ज़मीन की लड़ाई भी वहाँ चल रही है, जो कि वहाँ पर एमएसटी नामक एक बहुत बड़ा ताकत है वहाँ पर, जो इन लोग संख्याओं, इन इन लोगों के खिलाफ और इनकी ज़मीन की बहुत बड़ा ज़मीनी कब्जा जो है उसके खिलाफ लड़ रहे हैं। ये तो अंदरूनी टकराव है। तो उसका Bolsonaro प्रतीक है, पर ये नहीं समझना चाहिए Bolsonaro ही है, ये इसके पीछे ऐसी शक्तियाँ हैं। बाहर की जो ताकतें जिसमें है, और ये मत भूलिएगा लैटिन अमेरिका अमेरिका का कब्जे में रहा है पॉलिटिकली बहुत तीन सौ साल तक उनके, उनके पॉलिटिकली उनके कब्जे में रहा है।
और और Bolsonaro की जीत के बाद अमेरिका और तमाम जो ये देश हैं ये काफ़ी प्रसन्न भी थे पूरा सपोर्ट भी रहा।
हाँ, अमेरिका बहुत देश को ना गिने, अमेरिका का एक छत्र आधिपत्य लैटिन अमेरिका पे रहा है। वो तो कहता था कि यूरोपियन ताकत को भी हम आने नहीं देंगे, वो तो अमेरिका की संपत्ति है मान के वो चलते थे। तो वो जो टूट रहा है अमेरिका अमेरिका के लिए खतरनाक है। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे डॉलर, तेल, ये दोनों चीज लेके जो लड़ाई चल रही है उसमें Lula अमेरिका के खिलाफ है। तो ये जो चीज़ें हैं खास तौर से लैटिन अमेरिका में जो चीज़ें निकल के आ रही है, Brazil क्योंकि सबसे बड़ा मुल्क है वहाँ पे, उनकी एक बहुत बड़ा अहम भूमिका होगा लैटिन अमेरिका में अमेरिका का खिलाफ। जो अमेरिका जो अपना समझता है कि पूरा आधिपत्य मेरा इस इलाकों पे रहना चाहिए, उसके खिलाफ लोगों को संगठित करना, राष्ट्रों को संगठित करने का एक बहुत बड़ा भूमिका Lula का पहले भी रहा है, अभी भी रहेगा। और जो मैंने कहा तेल और दूसरे डॉलर के आधिपत्यों के ऊपर लेके जो संघर्ष चल रहे हैं, ब्रिक्स में जो रोल Lula ने पहले प्ले किया था, वो उस तरह का एक रोल प्ले करने के दुनिया में उसकी लोगों से, लोगों की आशा है कि वो वैसे रोल प्ले करेंगे। तो दुनिया के स्तर पे Brazil को, खास तौर से Lula को Brazil के अंदर ही अगर लपेट लिया जाए, चाहे काबू ना कर पाए पर लपेट लिया जाए, तो उनकी बाहरी जो ताकत है, जो बाहरी इन्फ्लुएंस है, प्रभाव है दुनिया में, वो शायद इस तरह से फैल नहीं पाएगा, चाहे लैटिन अमेरिका के स्तर पे हो चाहे दुनिया के स्तर पे हो। मेरे ख्याल से अमेरिका का भी एक सीमित इसमें दृष्टिकोण ये है कि कैसे Lula को अपने देश में ही रखा जाए, उसको बाहर निकलने ना दे। इसीलिए इस तरह के घटनाओं की और भी संभावना इसीलिए है, क्योंकि जब तक Brazil में उलझे रहेंगे तो शायद बाहर नहीं इतना बोल पाएंगे।
जी, और शायद इसीलिए इस तरह की घटनाएँ तुरंत तुरंत हमारे सामने भी आई हैं, क्योंकि इससे एक टेंशन भी जो बिल्डअप हुआ है, एक जो प्रेशर बना है Lula को जिस तरह से जिन चीजों पे अब फोकस करना पड़ेगा और खास तौर से एडमिनिस्ट्रेशन पर ज़्यादा ज़ोर देना पड़ेगा। इसीलिए मैंने आपसे ये सवाल भी पूछा था, क्योंकि पिछली तमाम चर्चाओं में ये चीज़ें सामने आई थी कि जो आर्थिक हित लगे हुए हैं Bolsonaro के पीछे जो आर्थिक हित थे, वे अभी भी कायम हैं और शायद उनकी राजनीतिक पॉलिटिकल मैनिफेस्टेशंस इस तरह से इतनी जल्दी हो जाएँगी, ये ज़रूर मुझे लगता है कि लोग थोड़ा सा परेशान हुए या थोड़ा आश्चर्यचकित हुए कि तुरंत तुरंत उसी तरह से हो जाएगा जैसे ट्रंप के समर्थक अमेरिका में उतरे।
बिल्कुल सही है। सवाल यह है कि ये मत भूलिएगा, ये हमें सोचना भी चाहिए कि गलती सिर्फ हमारे लोगों की नहीं होती है, विपक्ष के लोगों की भी होती है। तो मेरे ख्याल से इन्होंने थोड़ा जल्दी ये चाल चल दिए और उनको अगर ये करना था तो शायद Lula का स्वेरिंग इन के पहले, शपथ लेने के पहले करते तो शायद कुछ उनको ट्रैक्शन मिल सकता था। इस वक्त तो उस पर कोई ट्रैक्शन नहीं मिलने वाला है और अगर भविष्य के ओर देखें तो शायद ऐसे चीज़ें उनको बाद में करने के लिए <laughs> रखना चाहिए था। तो थोड़ा सा एक तरफ से थोड़ा लेट हो गए और दूसरी तरफ से थोड़ा जल्दी हो गए। तो मेरे ख्याल से इसका सिर्फ एक एक चिन्ह है कि Brazil की अंदरूनी और बाहर की संघर्ष रहेगा, उसमें अमेरिका और Brazil की अंदरूनी ताकतें जुड़े हुए हैं कुछ चीज़ों में, और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे जो Lula करना चाहते हैं, अंदरूनी स्तर पे जो करना चाहते हैं, ये दोनों संघर्ष उनके लिए भी बरकरार रहेगा। देखना पड़ेगा लैटिन अमेरिका की दिशा क्या होती है और Brazil उस पर क्या भूमिका अदा कर पाएंगे। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी ये सवाल है।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया प्रबीर जी। दोस्तों, अंतर्राष्ट्रीय खबरों पर जो जिस तरह से घटनाएं बदल रही हैं, घटनाएं हो रही हैं, उस पर पैनी निगाह बनाए रखना इसलिए जरूरी है क्योंकि इससे समझ आता है कि राजनीति में जो उठापटक है, इसके पीछे की जो ताकतें हैं और खास तौर से जो आर्थिक लूट की ताकतें हैं। हमने बात की Brazil की। Brazil में जो अमेज़न है, अमेज़न फॉरेस्ट है, यह दुनिया भर का लंग है, यानी फेफड़े। यहाँ से ही दुनिया ऑक्सीजन पाती है सबसे बड़े पैमाने पर। और इसे काटने की जो साजिश रचने वाले लोग थे, जो पूंजीवादी ताकतें थीं, वह दरअसल चाहती हैं कि Lula जैसी राजनीति ना हो, ताकि वे लूट का राज कायम कर सकें। और शायद यह समझने के लिए जरूरी है इस तरह की पड़ताल का होना। देखिए, लाइक करिए, शेयर करिए Padtal Duniya Bhar Ki न्यूज़ क्लिक। शुक्रिया।